फोरहेड पे सिर्फ 10 मिनट के लिए लगाया था और रिजल्ट आप लोग के सामने है, कितना अच्छा से बालों को क्लीन कर दिया है। हाथ पैर के जो बाल होता है उसका जड़ काफ़ी ज़्यादा मजबूत होता है, लेकिन उस पर भी ये काम किया है रिजल्ट। घर के ही सामग्री का यूज करके आज हम एक ऐसी home remedy तैयार किए थे जिसका रिजल्ट मुझे हैरान करने वाला मिला था। और जब आप इसके बारे में पूरी जानकारी ले लेती हैं तो इसे बनाकर आप ज़रूर लगाएंगी, मुझे इतना विश्वास है। इतना कारगर रेमेडी है कि आपको पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बारे में हम जान लेते हैं कि इसे किस तरीके से बनाना है, इसे बनाने के लिए किन किन इंग्रेडिएंट की हमें ज़रूरत पड़ेगी। वीडियो को ध्यान से देख लीजिएगा, आपके काम आ सकता है। अगर आपके चेहरे पे बाल है, आपकी खूबसूरती पूरी तरह से ख़राब हो गई है, हर पंद्रह से बीस दिन पे पार्लर का चक्कर लगाती हैं, बहुत ज़्यादा facial hair है, समझ में नहीं आ रहा है कि फेस पे threading किया जाए कि home remedy के थ्रू हटाया जाए, आज आपको इस वीडियो में एक ऐसा सीक्रेट तरीका बता रही हूँ, उसे आप फॉलो करके अपने facial hair को हमेशा के लिए साफ कर सकती हैं। हर किसी के फेस पे हेयर्स की प्रॉब्लम होती है और मेरे फेस पे भी है, ऐसा नहीं है कि मेरा स्किन क्लीन है। और लाइव डेमो मैं आप लोग को दिखा चुकी हूँ, मैं कभी भी पार्लर नहीं जाती हूँ, तो इस वीडियो को देख लीजिए, आप भी पार्लर जाना छोड़ देंगी। दादी माँ के बताए हुए इस घरेलू नुस्खे ने सच में मुझे हैरान कर दिया जब मैं इसे अपने फेस पे लगाई थी। इसे बनाने के लिए जो जो चीज़ चाहिए सारा आपके पास है, नहीं है तो आप बाहर से ला भी सकती हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे लिए हैं पोटैटो जूस, यानी कि आलू का रस। आलू के रस में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होता है और आलू का रस हमारे फेस पे कई तरीके से काम भी करता है। आलू के रस में स्टार्च होता है जो हमारी स्किन को टाइट करता है और इसमें जो ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होती है ना, वो facial hair को जड़ से साफ करता है। आलू का रस हम सिर्फ अपने रंग को निखारने के लिए यूज करते हैं, लेकिन अगर आप इस तरीके से अपने फेस पे लगाएंगी तो ये facial hair को भी क्लीन करने में मदद करेगा। दो चम्मच आलू का रस है, इसमें हम एक चम्मच भर के लिए हैं चीनी। आप यहाँ पे शुगर पाउडर भी ले सकती हैं या तो खड़ा चीनी भी ले सकती हैं। और इसमें बिल्कुल मटर के दाना के बराबर, क्योंकि इसे हम अपने फेस पे लगाने वाले हैं तो ज़्यादा कोलगेट हम नहीं लेंगे, ठीक है। मैं अपने फेस पे लगा करके आप लोग को रिजल्ट दिखाऊंगी। तो इसे आपको फेस पे लगाना है तो कोलगेट की क्वांटिटी आपने बहुत कम लेना है, मटर के दाना के बराबर लेना है ताकि स्किन को नुकसान ना करे, ठीक है। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा कोलगेट लिए हैं और कोलगेट लेने के बाद इसे हमें स्पून से अच्छे से मिक्स कर लेना है, लेकिन ये मिक्स नहीं होगा क्योंकि इसमें थोड़ा सा गुठली सी बन गई है। तो इसे मिक्स करने के बाद इसमें कुछ सामग्री और जाएगा। अगर ये वीडियो आप लोग को थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ एक लाइक करके अपने फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। अब यहाँ पे हम ले रहे हैं बिल्कुल थोड़ा सा ही बेसन, जो हमारे स्किन को ब्राइट भी करेगा और facial hair को भी हटाएगा। ये बारीक वाला बेसन है, जो बिल्कुल बारीक पाउडर होता है ना। बेसन दो तरह का होता है, एक थोड़ा सा दरदरा होता है और एक बारीक पाउडर होता है। तो आपको बिल्कुल बारीक वाला पाउडर नहीं लेना है। एक तरीका भी मैं आप लोग को बता दे रही हूँ, अगर आपके पास जो बेसन है उसे आप सूती कपड़े से छान लीजिएगा ताकि जो मोटा वाला भाग है ऊपर हो जाए। तो आपको बिल्कुल पाउडर वाला बेसन मिल जाएगा जो कि बहुत ज़्यादा चिपचिपा होता है। आप एक बार इसे करके देख लीजिएगा। बेसन आप इस तरीके से अपने फेस पे लगाइएगा, बहुत बेहतरीन रिजल्ट आपको मिलेगा आपके फेस पे। इसमें हम जो ले रहे हैं कॉर्न स्टार्च एक चम्मच भर के, एक काफ़ी ज़्यादा ये भी चिकना पाउडर होता है, चिपचिपा होता है बहुत ज़्यादा। ये जैसे मतलब जिस तरीके से हम घर पे बैग्स तैयार करते हैं ना, सेम उसी तरीके से बन के तैयार होता है। तो आपने इसमें एक चम्मच कॉर्न स्टार्च ले लेना है और लेने के बाद इसमें डाल दीजिएगा और डालकर स्पून से आपने अच्छे से मिक्स करना है ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे, क्योंकि गुठली बेसन में बहुत जल्द बन जाता है। तो आपने स्पून से इसे अच्छे से मिक्स करना है। इसमें एक खास चीज और जाएगा, तो सबसे पहले इसे हम मिक्स कर लेते हैं। गुठली हमें बिल्कुल भी नहीं चाहिए, ठीक है। अब इसमें जो खास चीज जाने वाला है वो क्या है, वीडियो पर बने रहिएगा। मैं आप लोग को लाइव डेमो भी दिखा चुकी हूँ। तो इस तरह का घरेलू रेमेडी जब आप अपने फेस पे लगाएंगे ना तो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बस आप लोग क्या गलती करते हैं, वीडियो पूरा नहीं देखते हैं। मुझे बहुत ज़्यादा अफसोस होता है, इतनी मेहनत करती हूँ आप सभी के लिए, पर वीडियो आप लोग पूरा नहीं देखते हैं। तो चलिए इसे मैं अपने पैर पे भी लगा करके दिखा दे रही हूँ, उसके बाद से फेस पे भी लगाऊंगी, दोनों जगह पे लगाऊंगी, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि इसे हम अपने फेस पे नहीं लगा सकते। आप लगा सकती हैं क्योंकि इसमें कुछ ऐसा है ही नहीं, सिर्फ हम थोड़ा सा कोलगेट लिए हैं जो कि हमारी स्किन को नुकसान नहीं करेगा। तो हम सिर्फ आप लोग को थोड़ा सा डेमो दिखा रहे हैं। तो बिल्कुल थोड़ा सा हम उसी एरिया पे लगाए हैं, थोड़ा सा हेयर्स की ग्रोथ हो गई है, ठीक है। बहुत दिन के बाद मैं इस तरह का रेमेडी यहाँ पे लगा रही हूँ पैर पे। अभी आप लोग देख सकते हैं हेयर्स की ग्रोथ कितना कम हो गई है। अगर आप मेरे पुराने व्यूअर होंगे तो आप सभी को पता होगा कि कितना ज़्यादा बाल था, लेकिन इस टाइम कम हो गया है। तो अभी इसे लगाकर हम 20 मिनट के लिए छोड़ दिए थे। 20 मिनट बाद इसे हम क्लीन करके आप लोग को रिजल्ट दिखा रहे हैं, वीडियो पर बने रहिएगा। हम यहाँ पे लिए हैं एक कॉटन वाइट कलर का, ताकि आप लोग रिजल्ट देख सकें, और इसे बालों के अपोजिट डायरेक्शन में क्लीन करिएगा। ओ माय गॉड, सच में क्या ही मैं बोलूँ फ्रेंड, जब मैं इसे अपने फेस पे लगाई थी बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिला। मुझे तो बिल्कुल यकीन ही नहीं हो रहा था कि नेचुरल चीज़ें इतना अच्छा काम कर सकता है। अब चलिए देख लेते हैं फेस पे लगाना कैसे है। फेस पे लगाने से पहले अपने स्किन को अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा, क्योंकि फेस जब क्लीन रहेगा ना तभी अपना रिजल्ट आपके फेस पे देगा, अपना काम करेगा। तो फेस को क्लीन करना मत भूलिएगा। उसके बाद से आपने इसे थोड़ा सा पतला लेयर में पूरे फेस पे लगा लेना है। हल्का सा पतला ही करिएगा, ज़्यादा थिक कर देंगी तो फिर वो फेस पैक की तरह हो जाएगा, उतना अच्छा वो काम नहीं करेगा। तो आपने इसे पूरे फेस पे लगाना है, ठीक है, क्योंकि हम महिलाओं के पूरे फेस पे रोआ की प्रॉब्लम होती ही होती है। हल्का फुल्का बाल हमारे पूरे चेहरे पे होता है, और जो कान का साइड हुआ या तो अपर लिप हुआ, फोरहेड हुआ, यहाँ पे थोड़ा बालों की ग्रोथ ज़्यादा होती है ना, और बाल काफ़ी ज़्यादा हार्ड होता है, काला होता है। बाकी पूरे फेस पे हल्का फुल्का रोआ होता है। तो आपने उस एरिया को अच्छे से कवर करना है, कान के साइड में, अपर लिप पे और फोरहेड पे। यहीं पे थोड़ा सा बाल बहुत ज़्यादा होता है, देखने में अच्छा नहीं लगता है। बहुत सारे लोग अपने फोरहेड के बाल को threading के थ्रू क्लीन करवा लेते हैं। तो एक चीज़ आपने नोटिस किया होगा कि यहाँ का फोरहेड का जो एरिया होता है बहुत जल्द लूज होने लगता है। हमारे फेस पे बारीक लकीरें सबसे पहले यहीं पे देखने को मिलता है। तो उसका रीजन आप सभी को नहीं पता होगा, मैं बता रही हूँ। जो आप अपने फेस पे threading कराती हैं उसी का नतीजा है। जब हम threading कराते हैं पार्लर में जा कर के, आईब्रो को सेट करवाते हैं, तो पार्लर वाली से बोलते हैं कि फोरहेड का भी बाल क्लीन कर देना, वो क्लीन कर देती है। लेकिन एक चीज आपने नोटिस किया होगा कि जो फोरहेड का एरिया होता है सबसे पहले रिंकल्स की समस्या यहीं पे होती है। तो threading भूल के भी मत कराया करिए। अगर आप आईब्रो सेट कराती हैं तो सिर्फ वहीं के बाल को क्लीन करवाइए, बाकी पूरे फेस पे बिल्कुल भी threading मत कराया करिए, रिक्वेस्ट कर रही हूँ। तो चलिए जी अब देख लेते हैं कि इसे क्लीन कैसे करना है। गर्मी तो इतना भयानक पड़ रहा है फ्रेंड कि ये फेस पैक सूखा भी नहीं है, आप लोग देख सकते हैं। इसको लगाकर हम 25 मिनट के लिए छोड़े थे, लेकिन स्किन पे पूरी तरह से सूखा भी नहीं है, गीला ही है। अब हम करने वाले क्या हैं, उंगली की सहायता से जहाँ पे हेयर्स है ना उस एरिया पे हम मसाज करेंगे, ठीक है। उस एरिया को हल्के हल्के हाथ से आपने मसाज करते हुए वहाँ के जो पैक है ना उसे रिमूव करना है। जब आप मसाज करेंगी तो काफ़ी सारा रोआ आपके उंगली में दिखेगा, क्योंकि जो भी चीज़ इसमें हम डाले हैं ना वो बालों को इंस्टेंट क्लीन करता है। तो अभी आप लोग देख सकते हैं काफ़ी सारा हल्का फुल्का रोआ हमारे हाथ में आ गया है उंगली में। फोरहेड पे सबसे ज़्यादा काम किया है, फोरहेड का जो बाल है बहुत अच्छे से इसने क्लीन भी किया है। अभी मैं कॉटन में क्लीन करके आप लोग को रिजल्ट भी दिखाऊंगी। दो से तीन मिनट मसाज करने के बाद अभी हम क्लीन करके दिखा रहे हैं। मतलब मैं खुद हैरान हो गई थी कि इतना अच्छा एक काम कैसे किया। मतलब सारा सामग्री तो नेचुरल ही है, लेकिन इतना फास्ट रिजल्ट देगा मुझे तो बिल्कुल भी यकीन नहीं हो रहा था। जब आप इसे अपने फेस पे लगाएंगी ना तो मेरी तरह आपको भी यकीन नहीं होगा। जब इसने हाथ पैर के बाल को तुरंत क्लीन कर दिया 20 से 25 मिनट में, तो फेस का जो बाल होता है उसका तो जड़ काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर होता है। हमारे फेस पे जो बाल होता है उसका जड़ बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, लेकिन हाथ पैर पे जो बाल होता है आप नोटिस करके देखिएगा काफ़ी ज़्यादा हार्ड बाल होता है। तो जब इसने हाथ पैर पे भी काम किया तो फेस पे करेगा ही करेगा। बहुत ही अमेजिंग काम किया है इसने, बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिया है। हाईली रिक्वेस्ट आप सभी से कर रही हूँ, एक बार मेरे बताए हुए तरीके से इसे बना करके लगाइएगा। पर आप सभी के दिमाग में क्वेश्चन चल रहा होगा, मुझे पता है, क्योंकि आप लोग का जो कमेंट आता है इसमें हम कोलगेट नहीं ले सकते, इस फेस पैक में हम कोलगेट नहीं लेंगे। क्या ये काम करेगा कि नहीं? तो जी कोलगेट नहीं डालेंगे तो फिर ये काम नहीं करेगा, क्योंकि कोलगेट जो होता है ना इंस्टेंट बाल हटाता है। तो कोलगेट अगर आप स्किप कर देंगी तो फिर आपके फेस पे काम नहीं करेगा। I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं हुए मुझे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं कमेंट करके जरूर बताइए।